हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज मैं आप लोगों के समक्ष छायावाद के एक प्रमुख कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की कविता भारति जय विजय करे के व्याख्या को लेकर उपस्थित हूँ। यह एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के बारे में आप लोगों ने छायावाद में पढ़ा ही है। छायावाद के चार प्रमुख स्तंभ माने जाते हैं, कवि जयशंकर प्रसाद, कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, कवि सुमित्रा नंदन पंत और कवित्री महादेवी वर्मा। तो छायावाद के चार प्रमुख स्तंभों में से एक स्तंभ है कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता की प्रमुख विशेषता है प्रकृति चित्रण, व्यक्तिगत अनुभूति की प्रधानता, सौंदर्य का सूक्ष्म चित्रण। लेकिन इसके साथ ही साथ कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की काव्य की एक प्रमुख विशेषता है राष्ट्रीयता का स्वर। तो आज मैं जिस कविता की व्याख्या को लेकर उपस्थित हूँ, इस कविता में कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने भारतवर्ष के प्रति, अपने मातृभूमि के प्रति अपनी राष्ट्रीय भावना की अभिव्यक्ति की है, अपने देश प्रेम की भावना को मुखरित किया है। तो चलिए सबसे पहले मैं इस कविता को आपको पढ़कर सुनाती हूँ, फिर कठिन शब्द के अर्थ को बताने के बाद ही मैं प्रत्येक पंक्ति की व्याख्या करूँगी और तत्पश्चात मैं इसका विशेष भी लिखवा दूंगी। क्योंकि जब परीक्षा में व्याख्या पूछी जाती है तो आपको पंक्ति के प्रसंग को लिखने के साथ ही साथ, पंक्ति की व्याख्या को बतलाने के साथ ही साथ आपको उसका विशेष भी लिखना होता है। तो इसलिए मैं आप लोगों को यह विशेष जरूर लिखवा देती हूँ ताकि आप परीक्षा में अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर सकें, आपको विषय की संपूर्ण जानकारी हो, क्योंकि बिना जानकारी के अच्छे अंक पाना संभव नहीं है। कुछ लोग शॉर्टकट का रास्ता अपनाते हैं। मेरा यह मानना है कि शॉर्टकट से आप अधिक अंक जरूर पा सकते हैं, लेकिन आपको विषय की संपूर्ण जानकारी नहीं होगी। क्योंकि यदि आप कभी किसी इंटरव्यू में जाते हैं, वहाँ पर आपको विषय का विशद ज्ञान होना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि प्रश्न आपसे कहीं भी किसी भी विषय पर पूछे जा सकते हैं। तो आपको हर तरह से तैयार होना है। आपको अपने भविष्य को अच्छा बनाने के लिए, आपको एक अच्छी नौकरी पाने के लिए, समाज में खुद को एक ज्ञानी गुणीजन बनाने के लिए विषय की जानकारी को रखना अत्यंत आवश्यक है। आपको सबसे बड़ी बात है कि आपको पढ़ना हो। तो चलिए मैं आप लोगों को कविता पढ़कर सुनाती हूँ। तो कविता का शीर्षक है भारति जय विजय करे।
और कवि हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इस कविता को भारतीय वंदना के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसमें भारतवर्ष की वंदना की गई है, उसकी स्तुति की गई है। देखिए, भारति जय विजय करे, कनक सस्य कमल धरे, लंका पदतल सतदल, गर्जितोर्मी सागर जल, धोता सुचि चरण युगल, स्तव कर बहु अर्थ भरे। तरुतृण वन लता वसन, अंचल में खचित सुमन, गंगा ज्योतिर्जल कण, धवल धार हार गले। मुकुट शुभ्र हिम तुषार, प्राण प्रणव ओंकार, ध्वनित दिशाएं उदार, सतमुख सतरव मुखरे। तो अब चलिए मैं कठिन शब्दों के अर्थ को बता देती हूँ। कठिन शब्दों के अर्थ। भारती यानी भारत माँ, भारतवर्ष को माता के रूप में देखा गया है। जय यानी जीत, कनक यानी सोना, कनक का एक अर्थ गेहूं भी होता है, गेहूं का रंग कैसा होता है? सुनहला होता है। सस्य यानी फसल, धरे यानी धारण करना। लंका श्रीलंका को कहा गया, ये देश का नाम है। पदतल यानी पैरों के नीचे, सतदल यानी कमल, गर्जितोर्मी यानी लहरों का गर्जन, यहाँ पर गर्जित और उर्मी दो शब्द है। गर्जित माने गर्जना करना, उर्मी यानी लहर, यानी लहरों का गर्जन। सागर यानी समुद्र, सूची यानी पवित्र, युगल, युगल माने दो माने जोड़ा, जैसे एक जोड़ी, जैसे कहते हैं ना एक जोड़ी, यानी एक जोड़ी मतलब कोई भी वस्तु दो होती है, उसकी संख्या दो में होगी। स्तव माने स्तुति यानी प्रशंसा, कर यानी करना, बहु अर्थ यानी विविध प्रकार से, विविध मंत्रों से। देखिए, तरु यानी पेड़, तृण यानी तिनका, घास, वन यानी जंगल, वसन माने कपड़ा, यहाँ कपड़ा किस अर्थ में? साड़ी के अर्थ में है। अंचल यानी आंचल, खचित यानी सजा हुआ, सुमन अर्थात फूल, गंगा एक पवित्र नदी का नाम है, हम सभी जानते हैं। ज्योतिर्जल यानी सूर्य के प्रकाश से जल का प्रकाशमान होना, ज्योति यानी प्रकाश और जल यानी पानी। तो यहाँ पर किस जल की बात की गई है? गंगा नदी के जल की बात की गई है, जो सूर्य के प्रकाश से क्या है? प्रकाशित है। धवल धार यानी सफ़ेद जल प्रवाह, शुभ्र यानी सफ़ेद, हिम तुषार यानी बर्फ तुहीन, प्रणव ओंकार मतलब परमेश्वर या ओंकार मंत्र, ध्वनित यानी गूंजना, सतमुख माने सैकड़ों मुख, सतरव माने सैकड़ों ध्वनियाँ। तो अब चलिए मैं इस कविता का प्रसंग आप लोगों को समझाती हूँ। कवि निराला जी ने यह कविता उस समय लिखी जिस समय हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम था।
देश को अंग्रेजों की गुलामी से मुक्त कराने के लिए हम देशवासियों के हृदय में अपने देश के प्रति राष्ट्रीय भावना का जागृत होना अत्यंत आवश्यक था। लोग अपनी संस्कृति को ही भूल चुके थे और अपनी संस्कृति को भूल चुकने के कारण ही वे अंग्रेजी संस्कृति के पक्षपाती हो गए थे। ऐसे समय में कवि निराला जी ने हम भारतीयों को भारतीय संस्कृति से, भारतीय संस्कृति के गौरव से परिचित कराया है। उन्होंने हम भारतीयों के हृदय में राष्ट्रीय प्रेम, देश प्रेम की भावना को भरने का प्रयास किया है। हमारा देश भारतवर्ष की जो संस्कृति है वो महान संस्कृति है। इसका एक गौरवशाली इतिहास रहा है। भारत की वंदना सिर्फ एक कारण से नहीं, विविध कारणों से है। भारत की संस्कृति की महानता को आप शब्दों से व्यक्त नहीं कर सकते हैं। यह हमारे हृदय की बात है, ये हमारे हृदय, हमारी भावना से जुड़ी हुई चीज़ है। भारत का एक गौरवशाली इतिहास रहा है, भारत का एक वैभवशाली इतिहास रहा है। भारत जो है हर तरह से समृद्ध है। प्राचीन समय में भारत हर दृष्टि से समृद्ध था, चाहे वो सामाजिक दृष्टि हो, आर्थिक दृष्टि हो, राजनीतिक दृष्टि हो या भौगोलिक दृष्टि हो। इस बात को कवि ने यहाँ पर प्रस्तुत किया है भारतीय वंदना के रूप में, भारत की स्तुति के रूप में। तो ये है प्रसंग। तो अब चलिए पंक्ति की व्याख्या करती हूँ। देखिए, भारति जय विजय करे, कनक सस्य कमल धरे। यहाँ पर कवि निराला जी ने भारतवर्ष को माँ के रूप में मानवीकरण किया है, माँ के रूप में माना है। यानी यहाँ पर भारतवर्ष का, हमारे देश का एक मानवीय रूप उपस्थित होता है। यह मानवीय रूप किस अर्थ में है? माँ के अर्थ में है, माँ के रूप में है। माँ यानी जिसे हम देवी सदृश समझते हैं, माँ देवी समान होती है। तो यहाँ पर भारतवर्ष को माँ के समान, देवी के समान माना गया है। और संसार का प्रत्येक व्यक्ति माँ के लिए क्या सोचता है कि उसकी जय हो, मेरी माँ हमेशा संसार में जय प्राप्त करे, उसकी विजय हो, वह संसार में कभी किसी से न हारे।
कवि भी यही सोचते हैं कि हमारा देश यानी हमारी जो मातृभूमि है, हमारी जो भारत माँ है, उसकी जय जयकार पूरे विश्व में गूंज उठे, जय विजय करे। उसकी जय जयकार, उसकी जीत का डंका जो है पूरे विश्व भर में गूंज उठे, जैसा कि प्राचीन समय में था। भारतवर्ष क्या कहलाता था? सोने की चिड़िया। देश हर तरह से समृद्ध था, उसकी समृद्धि पुनः वापस उसे प्राप्त हो, उसकी समृद्धि का डंका जो है, उसके वैभव का डंका, उसकी संस्कृति का डंका, उसकी महिमा का डंका पूरे विश्व भर में फैले। भारत माँ को देवी के रूप में कवि स्वीकार करते हैं। जैसे हम लोगों ने देखा है कि देवी के हाथ में क्या होता है, आप लोगों ने इस बात को ध्यान दिया होगा कि देवी के हाथ में कौन से फूल होते हैं? कमल के फूल। तो यहाँ पर भी कवि कहते हैं कनक सस्य कमल धरे। यहाँ पर भी उन्होंने भारत माँ की जो कल्पना की है एक देवी के रूप में, उसके हाथ में भी क्या है? कमल का फूल है। कमल धरे, उनके हाथ में कमल का फूल है। लेकिन ये कमल का फूल क्या है? कनक सस्य, सुनहली फसल। हमारे देश में जो तरह तरह के पैदावार हो रहे हैं, हमारे देश में जो तरह तरह की उपज हम लोग देखते हैं, वही तो सस्य है। यह फसल कैसी है? कनक के समान, सोने के समान है। इसलिए यह फसल कैसी हो गई? सुनहली फसल। यानी भारत माँ के हाथ में सुनहली फसल है जो किसके समान है? कमल के समान। कमल है, उसे ही कवि ने कमल माना है। यहाँ पर क्या रूपक अलंकार है? यहाँ पर जो है रूपक अलंकार है, कनक सस्य कमल धरे। यानी कनक सस्य को क्या मान लिया गया है? कमल का फूल मान लिया गया है। तो यहाँ पर कवि इन दो पंक्तियों में क्या कहते हैं? भारति जय विजय करे, कि हमारा देश, हमारी जो मातृभूमि है, भारतवर्ष है, इसकी जय जयकार जो है पूरे विश्व भर में फैले। और भारत माँ देवी समान है और देवी के हाथ में कमल का फूल हम देखते हैं। तो ये कमल का फूल क्या है? सुनहली फसल। लंका पदतल सतदल। यहाँ पर कवि ने भारतवर्ष की भौगोलिक सीमा के बारे में बतलाया है। हम लोग भारतवर्ष के दक्षिण में क्या देखते हैं? हिंद महासागर। और हिंद महासागर में श्रीलंका देश स्थित है। तो कवि यहाँ पर कल्पना करते हैं कि भारतवर्ष के, हमारी भारत माँ के पदतल यानी पैरों के नीचे क्या स्थित है? श्रीलंका स्थित है। श्रीलंका नामक देश स्थित है। किसके समान स्थित है? सतदल यानी कमल के समान। आप लोगों ने देखा होगा कि कोई देवी कहाँ खड़ी होती है? कमल के फूल के ऊपर।
और कमल का फूल कहाँ होता है? जल में होता है। तो श्रीलंका जो देश है वह चारों तरफ से क्या है? जल से घिरा हुआ है। तो श्रीलंका किस तरह से प्रतीत हो रहा है? कमल के समान। इसीलिए कवि यहाँ पर कहते हैं कि लंका पदतल सतदल, यानी श्रीलंका देश जो है भारत माँ के चरणों के नीचे स्थित है। पदतल चरणों के नीचे स्थित है। किसके समान? सतदल के समान, कमल के समान। यानी लंका को कमल मान लिया गया है, सतदल मान लिया गया है। यहाँ पर भी रूपक अलंकार है। गर्जितोर्मी सागर जल। अब यहाँ पर देखिए, भारत माँ के पैरों के नीचे क्या है? सागर लहरा रहा है। हम सभी जानते हैं भारत के दक्षिण को ही भारत माँ का चरण मान माना जाता है कि उनके चरण जो है दक्षिण भारत को मानते हैं। तो दक्षिण भारत की जो सीमा है, अंतिम सीमा, वहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं? हिंद महासागर को देखते हैं। तो सागर में क्या है? लहर है। तो गर्जितो उर्मी सागर जल, यानी सागर का जल, इसमें क्या लहर उठ रही है और ये लहर क्या कर रही है? गर्जित हो रही है, गर्जना कर रही है। धोता सूची चरण युगल, इसके साथ ही साथ सागर का जल क्या कर रहा है? भारत माँ के चरणों को, युगल यानी दो पैर, दोनों पैरों को धो रहा है। ये पैर कैसे हैं? पवित्र पैर हैं। सूची यानी पवित्र, धोता सूची चरण युगल, यानी चरण युगल यानी दो पैर जो अत्यंत पवित्र है, इसे सागर का जल धो रहा है। सागर की लहरें गर्जना कर रही है और उसकी गर्जन में हमें क्या सुनाई देता है? स्तव कर बहु अर्थ भरे। स्तव मतलब स्तुति करना, प्रशंसा करना। तो सागर की लहरें क्या कर रही हैं? भारत माँ की स्तुति कर रही है, भारत माँ की प्रशंसा कर रही है। बहु अर्थ भरे, विभिन्न प्रकार से उनमें विभिन्न प्रकार के अर्थ समाहित हैं। उनकी जो गर्जना है वो गर्जना मानो भारत माँ की स्तुति में है, प्रशंसा में है, और वे विविध प्रकार से, विविध आयामों से भारत माँ की प्रशंसा कर रही है। क्योंकि भारत की प्रशंसा किसी एक कारण से नहीं होती है। भारतवर्ष की जो प्रशंसा है वो विविध कारणों से है। इतने सारे कारण हैं भारतवर्ष की स्तुति करने के कि आप उसे गिन ही नहीं सकते। भारत की महानता के पीछे जो कारण बताए गए हैं अनगिनत कारण हैं। जिन अनगिनत कारणों से भारत की महानता सिद्ध होती है उसकी वो स्तुति कर रही है, उसी को प्रशंसा के रूप में गा रही है, गर्जना करके सबको बता रही है।
तरुतृण वन लता वसन, यहाँ पर कवि ने भारतवर्ष में जो हरियाली फैली हुई है उसके बारे में बताया है। इसे किस रूप में बतलाया है देखिए, तरु यानी पेड़, तृण यानी घास, वन यानी जंगल और लता मतलब तो लता। ये सारी चीज़ें भारत माँ की साड़ी है। वसन यानी कपड़ा, यहाँ कपड़ा किस अर्थ में है? साड़ी के अर्थ में है। यानी भारतवर्ष की हरियाली जो है, यहाँ जो हरियाली फैली हुई है पूरे भारतवर्ष में, वह हमारे माँ की साड़ी है, भारत माँ की साड़ी है। तो साड़ी में हम लोग क्या देखते हैं कि साड़ी का एक आंचल होता है और उस आंचल में तरह तरह के बेल बूटे बने होते हैं, तरह तरह के फूल बने होते हैं। तो कवि क्या कहते हैं देखिए, अंचल में खचित सुमन, जो साड़ी है उस साड़ी के आंचल में जड़ा हुआ है, खचित यानी जड़ा हुआ है, क्या जड़ा हुआ है? सुमन यानी फूल। यानी हमारे देश में जो पेड़ हैं, पौधे हैं, उन पे जो फूल खिले हुए हैं वो कैसे प्रतीत होते हैं? मानो वह साड़ी के बेल बूटे हैं, वह साड़ी के आंचल में जड़े हुए बेल बूटे हैं, फूल इत्यादि हैं। तो यहाँ पर भी देखिए एक रूपक अलंकार हम लोग देख रहे हैं। तो यहाँ पर भी एक रूपक अलंकार है। जैसे हरियाली को क्या मान लिया गया है? साड़ी मान लिया गया है। गंगा ज्योतिर्जल कण धवल धार हार गले। अब भारत माँ का एक चित्र अपने आंखों के सामने उपस्थित कीजिए तो माँ के गले में क्या हम लोग देखते हैं? हार देखते हैं। माँ का गला जो होता है वह सफ़ेद मोतियों के माला से सुशोभित होती है। तो कवि ने यहाँ पर इसी बात को बतलाया है कि गंगा का जो जल है, ज्योतिर्जल यानी सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित जो जल है, जलकण है, जल की बूंदें हैं, वह कैसी हैं? धवल रंग की है, सफ़ेद रंग की है। तो वो जलकण जो है वह जलकण किस रूप में है? हार के रूप में है, मोती के रूप में है। धवल धार, गंगा के जल का जो प्रवाह है वह एक हार के रूप में है और उस हार में क्या है? वो जलकण मोती के समान है। तो यहाँ पर भी कवि की कल्पना आप देखिए कि भारत माँ के गले में गंगा का जल, गंगा नदी का जल जो है इस प्रकार से सुशोभित हो रहा है मानो वह उनके गले का हार हो। मुकुट शुभ्र हिम तुषार, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि भारतवर्ष के दक्षिण में हिंद महासागर है, ठीक भारतवर्ष के उत्तर में हिमालय स्थित है।
जैसे कि दक्षिणी भाग में भारत माँ के चरण हैं, वैसे ही भारतवर्ष के उत्तरी भाग में क्या है? भारत माँ का सिर है, यानी मुकुट है। तो मुकुट किसका है? हिम तुषार, बर्फ का मुकुट है। आप सभी जानते हैं कि भारतवर्ष के उत्तर में क्या है? हिमालय है, और हिमालय का नामकरण तो बर्फ के कारण ही हुआ है। हिम जोड़ आलय, यानी बर्फ का घर, हिम का घर। तो ये जो हिमालय है, यही हिमालय तो क्या है? हमारे माँ का मुकुट है, हमारे भारत माँ का मुकुट है, जो किस रंग का है? शुभ्र है। शुभ्र यानी सफेद। बर्फ का रंग कैसा होता है? सफेद होता है। तो तुषार को तुहीन भी कहा जाता है। इसके बाद देखिए, प्राण प्रणव ओंकार। भारत माँ के हृदय में कौन सी ध्वनि गूंज रही है? प्रणव ओंकार की ध्वनि। ये जो ओंकार का जो मंत्र है, यह गूंज रहा है। ध्वनित दिशाएं उदार, और ये ओंकार का मंत्र जो है पूरे विश्व ब्रह्मांड में फैल गया है, चारों दिशाओं में फैला है। तो ये बात क्यों कवि कह रहे हैं? ये कवि इसलिए कह रहे हैं कि हमारी भारतीय संस्कृति, हमारी वैदिक संस्कृति में हम सभी जानते हैं कि वेद जो है हमारा सबसे प्राचीन ग्रंथ है, जो देवताओं द्वारा लिखा गया है। तो जो वेद मंत्र है, ओंकार की ध्वनियाँ जो है, एक समय ऐसा था जब हमारे देश में वेद मंत्र गूंजा करते थे, और ये वेद मंत्र आज भी पूरे ब्रह्मांड में गूंज रहा है। तो ध्वनित दिशाएं उदार, तो ये जो ओंकार का जो मंत्र है, ये चारों दिशाओं में क्या है? गूंज रहा है। कवि ने ऐसा इसलिए कहा है कि हमारे देश की जो संस्कृति रही है, प्राचीन संस्कृति में हम सभी जानते हैं, लोग वेद पाठ करते थे, वेद मंत्रों का जाप करते थे। यह वेद मंत्र जो है चारों दिशाओं में गूंजा करता था। ये ध्वनियाँ आज भी इस ब्रह्मांड में निहित है, क्योंकि ध्वनि कभी समाप्त नहीं होती, ध्वनि का अंत नहीं होता है। सतमुख सतरव मुखरे, और सतमुख यानी सैकड़ों मुख, सतरव यानी सैकड़ों ध्वनियाँ मुखरे यानी उच्चारित करते थे। यानी भारतवर्ष में रहने वाले सैकड़ों लोग जो है इन मंत्रों का उच्चारण करते थे, यानी पूरे भारतवर्ष में वेद पाठ होता था। ये हमारे लिए अत्यंत गर्व की बात है। ऐसे समृद्धिशाली, ऐसे वैभवशाली भारत माँ की जय जयकार जो है पूरे विश्व भर में फैले, पूरे विश्व भर में हमारे भारतवर्ष का डंका बजे, यह कवि की अभिलाषा है। और कवि यह चाहते हैं कि हम सभी भारतीय, हम अपने देश की गौरवशाली इतिहास से परिचित हों।
और किसी भी प्रकार से अपने अंदर हीन भावना ना लाएं। यदि हम अपने आप पर गर्व कर सकते हैं तो हम समस्त संसार पर विजय भी प्राप्त कर सकते हैं। तो इस प्रकार कवि ने भारतवर्ष की स्तुति की है। तो अब चलिए मैं इसका विशेष लिखवा दूं। विशेष पहला, प्रस्तुत कविता में भारत को माता के रूप में वर्णित कर भारत माँ की स्तुति वंदना की गई है। अतः कवि निराला जी का राष्ट्रीय चेतना का स्वर मुखरित हुआ है। दूसरा, कवि ने अपने देश भारत को एक नारी, एक माँ के रूप में मानवीकरण किया है। तीसरा, कवि की यह अभिलाषा है कि दिग दिगंत में भारत माँ की जयकार गूंजे, पूरे विश्व में भारतीय ज्ञान विज्ञान का प्रसार हो। चौथा, भारतवर्ष के विशाल रूप का, वैभव का तथा प्राकृतिक संपदा का वर्णन मिलता है। पांचवा, प्रस्तुत कविता में मानवीकरण अलंकार, रूपक अलंकार का सुंदर प्रयोग है। तो जैसे कि भारत माँ को माँ के रूप में चित्रित करना मानवीकरण अलंकार के अंतर्गत आता है। कनक सस्य कमल धरे, यहाँ पर रूपक अलंकार है। इसके साथ ही साथ लंका पदतल सतदल, यहाँ पर भी रूपक अलंकार है। इसके साथ ही साथ तरु तृण वनलता वसन में भी रूपक अलंकार है। छठा, कविता ओज गुण संपन्न होने के साथ साथ गेय है। गेय माने इसे गीत रूप में गाया जा सकता है। सातवां, काव्य भाषा संस्कृतनिष्ठ या तत्सम पदावली युक्त खड़ी बोली है। शैली चित्रात्मकता संपन्न है। चित्रात्मकता संपन्न क्यों है? क्योंकि जब आप इस कविता को पढ़ते हैं तो आप अपने आंखों के सामने पूरे भारतवर्ष का एक चित्र उपस्थित कर लेते हैं। इस कविता के प्रत्येक पंक्ति के साथ ही आपके आंखों के समक्ष भारतवर्ष की जो भौगोलिक सीमा है, भारतवर्ष की जो प्राकृतिक संपदा है, इसका चित्र उपस्थित हो जाता है। इसलिए इसकी शैली जो है चित्रात्मक है। गेयता इस अर्थ में है क्योंकि ये संगीत के गुणों से युक्त है, इसे गाया भी जा सकता है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज मैंने भारति जय विजय करे कविता का अर्थ जिस तरह से समझाया है यह आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि कहीं कुछ समझने में दिक्कत हुई हो, यदि कोई शब्द का अर्थ समझ में नहीं आया हो तो आप मुझे कमेंट अवश्य करें। मैं आपके हर प्रश्न का जवाब यथासंभव जरूर दूंगी। वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर तो ज़रूर करें। जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय-समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।